natural kahani में स्वागत है दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बटन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। बहू, ओ बहू, कुछ खाने को है तो दे दो बहू। रात का बचा हुआ रोटी या भात कुछ भी है तो दे दो, भूख बर्दाश्त नहीं हो रहा। मीरा जी ने कपकपाते हुए लफ्ज़ में कहा। तभी उधर से एक औरत एक कटोरा में भात और नमक लिए तमतमाती हुई आई और बोली, ले बुढ़िया, ठूस ले और अपनी भूख मिटा ले। हे भगवान, क्या करूं मैं इस बुढ़िया का। सत्तर वर्ष की हो गई है और अभी तक कितना खाती है। स्वर्ग सिधारने तक लगता है हमें कंगाल करके ही छोड़ेगी। जब मीरा जी की बहू रिंकू अपनी सास को उनके कटोरे में भात दे रही थी, मीरा जी उनके पीछे इतनी तेज़ी से आई, इतनी तेज़ी से आई जैसे वो बरसों से भूखी हो। तो वह बासी भात और नमक था, लेकिन वो इतनी चाव से खा रही थी जैसे मानो उसके सामने कोई उनका मनपसंद पकवान रखा हो। मीरा जी को बासी भात और नमक इतने चाव से खाते देख उनकी बहू रिंकू जल भून जाती है और कटोरा से नमक भात ज़मीन पर गिरा देती है। मीरा जी कुछ देर तक तो चुपचाप देखती रही, फिर उसे भूख बर्दाश्त नहीं हो रहा था। ज़मीन से ही उठाकर वो बासी भात और नमक खाने लगी। कुछ देर बाद रिंकू वहाँ से चली गई, यह बड़बड़ाते हुए कि ये बुढ़िया तो जानवर से भी ज़्यादा गंदी होती जा रही है, मैं क्या करूँ इस बुढ़िया का। उसी दिन शाम का समय था। मीरा जी का पोता एक प्लेट में पकौड़े लिए हुए मोबाइल देखते हुए आया। मीरा जी को शायद यह पकौड़ा खाए बरसों बीत गए थे, कितने दिन बीत गए थे न जाने, उन्हें पता भी नहीं था इस बात का। उनके मुंह में पानी तो आ ही रहा था, लेकिन वो एक भी पकौड़ा खाने से डर रही थी। लेकिन पोता है कि जिद कर रहा था, लो ना दादी, एक भी पकौड़ा खा लो ना। ज़बरदस्ती पोता दादी के मुंह में एक पकौड़ा दे देता है। मीरा जी की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। वह आंख बंद करके पकौड़े का स्वाद को ले ही रही थी कि उसके आन उसे बहुत ही आनंद आ रहा था। तभी किसी ने पीछे से आकर उसकी बाल पकड़ ली। उसे बहुत तेज दर्द हो रहा था। जब मीरा जी की आंखें खुली तो उनकी बहू रिंकू मीरा जी के बाल पकड़कर खड़ी थी। गुस्से में आकर अपनी सासू माँ को ज़मीन पर पटक देती है। मत मारो बहू हमें, हमें मत मारो, एक ही पकौड़ा तो लिया था हमने, ज़्यादा तो नहीं लिया था ना, हमने बस एक पकौड़ा लिया था बहू, मत मारो हमें, अब कभी नहीं खाऊंगी।
नहीं बुढ़िया, ऐसे तो मैं तुझे छोड़ने वाली नहीं हूँ। तूने मेरे नियम को तोड़ा है। हमने बोला था ना, जब तक मैं तुझे कुछ खाने को ना दूँ खुद से कुछ भी नहीं खाएगी। गुस्से में आकर रिंकू अपनी सासू माँ को पटक पटक कर मारती है, मार मार कर जख्मी कर देती है और कहती है, आज पूरे दिन तुझे भूखी रखूंगी, खाना नहीं दूंगी तुझे। माया जी मार खाकर बेहोश हो गई थी। कुछ देर बाद जब होश आया तो लड़खड़ाते हुए कदम से आंगन में खाट पड़ी थी, उस खाट पर जाकर लेट जाती है। माया जी इस खाट पर लेटे लेटे जब उनका मन नहीं लगता तब वो उठकर काम करने लग जाती है। उसे घर के अंदर जाने की इजाज़त नहीं थी, इसलिए सर्दी हो, बरसात हो या गर्मी, हमेशा वो उसी आंगन में खाट पर सोया करती थी और मक्खियों के साथ बातें किया करती थी। माया जी का बेटा पवन, जो कि अपने पिता के बने हुए किराने की दुकान में काम करता था, कितने ही बार अपनी माँ के बगल से जाता और आता, लेकिन वो कभी भी अपनी माँ का हाल समाचार नहीं पूछता था। रिंकू बहुत ही चालाक थी। जब उनकी दोनों ननद घर आई, उनके सामने अपनी सासू माँ का खूब आओ भगत करती, लेकिन जैसे ही वो दोनों अपने ससुराल चली जाती थी, रिंकू बस सूद समेत माया जी से सारी कसर निकाल लेती थी। माया जी ने कई बार सोचा कि अपनी बहू की काली करतूत दोनों बेटियों को बता दे, लेकिन उसे डर लगता था अगर यह बात बहू को पता चल गई तो गुस्से में आकर कहीं वो घर से निकाल न दे और बेटियों के सर पर हम बोझ न बन जाए, इसलिए वो हमेशा चुप रहा करती थी। दो दिन बाद माया जी को खबर चली कि उनकी छोटी बेटी आ रही है। बेटी घर आने वाली है। माया जी खुश हो जाती है और सोचती है, एक साल पहले छोटी बेटी घर आई थी तो बहुत अच्छे अच्छे पकवान बने थे और हमें भी खाने को मिला था, फिर से मिलेगा खाने को, यह सोचकर खुश होती जा रही थी। लेकिन उधर रिंकू बहू गुस्से में बड़बड़ाती आती है, मेरी छोटी ननद भी पागल है, उसके घर में जगह नहीं है क्या, बार बार मुंह उठाकर मेरे घर चली आती है। तभी अगले दिन घर में सबको पता था कि छोटी ननद शाम को आने वाली है, लेकिन वो सुबह ही आ जाती है। वह सोचती है किसी को नहीं बताऊंगी, सबको सरप्राइज देंगे। तभी छोटी बेटी के घर पहुंचते ही हुआ यूं कि जैसे ही वो दरवाजे के अंदर गई, अपनी माँ को आंगन में खाट पर लेटे हुए देख लेती है और कहती है, क्या हुआ माँ, आप इस तरह आंगन में खाट पर क्यों लेटी हो? अरे बेटी, तू आ गई, अंदर बहुत गर्मी है बेटी, इसलिए आंगन में खाट पर लेट जाती हूँ। अरे नहीं माँ, इतनी गर्मी में बहुत ही ज़्यादा लू चल रही है, कहीं आपको लू लग गई तो, आपको गर्मी की वजह से तबीयत आपकी ख़राब हो गई तो, चलिए आप अंदर चलिए। तभी छोटी बेटी अपनी माँ को लेकर घर के अंदर चली जाती है और अपनी भाभी से कहती है, भाभी, माँ इतनी गर्मी में बाहर आंगन में खाट पर लेटी थी, आपने कुछ कहा क्यों नहीं? आपको रोकना चाहिए था ना, आपको इन्हें बोलना चाहिए था ना, आप तो बोल सकती हैं ना कि आंगन में खाट पर मत लेटे इतनी गर्मी में, इतनी गर्मी की वजह से कहीं माँ को लू लग गई तो। छोड़िए भाभी, बातों ही बातों में मैं एक बात कहना भूल गई। आपको पता है भाभी, कल बड़ी दीदी भी आ रही है घर। पता है क्यों? पापा ने हम तीनों भाई बहन के नाम से सारी प्रॉपर्टी कर रखी है, लेकिन जब भैया पापा के बिजनेस को संभाल रहे हैं और माँ की जिम्मेदारी भी उठा रहे हैं, तो हम चाहते हैं सारी प्रॉपर्टी भाई के नाम कर दूं। रिंकू बहू के मुंह से तो जैसे खुशियाँ छुपाए न छुप रहे थे, वह खुशी के मारे तो बोल भी नहीं पा रही थी, ना हंस पा रही थी। उसके मन में तो लड्डू फूटे जा रहे थे। रिंकू बहू मन ही मन सोच रही थी, बस एक बार, बस एक बार सारी प्रॉपर्टी मेरे पति के नाम हो जाए, फिर इस बुढ़िया की तो मैं खबर लेकर रहूंगी। इस घर से बाहर धक्के मार कर ना भगा दिया तो मेरा नाम भी रिंकू नहीं। फिर क्या था, कुछ देर बाद माया जी की बड़ी बेटी भी घर आ गई। दोनों बहनें मिलकर अपनी भाभी से कहती है, भाभी भाभी, आप हम दोनों के पसंद का खाना तैयार रखना, हम दोनों बाजार जा रहे हैं, दोनों बहन कुछ सामान खरीदना है, अपने भतीजे के लिए कुछ ला नहीं पाई ना, तो थोड़ी मिठाई और कपड़े वगैरह जा रही हूँ लाने। और चुपके से जाकर बाहर के दरवाजे से मायावती यानी अपनी माँ के कमरे में दोनों बहन जाकर घुस जाती है और छुप जाती है। रिंकू मन ही मन सोचती है, अब तो शायद अभी दोनों ननद बाहर चली गई, अभी जाकर बुढ़िया को सबक सिखाती हूँ। उधर दोनों ननद माँ के बेड के नीचे छुप जाती है। तभी रिंकू तमतमाती हुई गुस्से में आती है और कहती है, सुन बुढ़िया, अगर तुझे इस घर में रहना है ना तो अपनी बेटी को एक भी सच्चाई नहीं बताएगी, वरना तुझे धक्के मारकर घर से बाहर कर दूंगी। आज तक हमने जितना भी जुल्म किया है तेरे ऊपर, जितनी बार हमने तुझे मारा है, और ये जो पैरों में शरीर में निशान पड़ा है ना मारने की वजह से, यह भी नहीं बताएगी तू अपनी बेटी को। माया जी यह सब सुनकर डर से बेचारी कांपने लगती है, आंखों से आंसू गिरने लगते हैं। उधर दोनों बेटी सब कुछ सुन और समझ रही थी। इतना कहकर रिंकू के कमरे से जाने के बाद दोनों ननद धीरे धीरे चुपके से कमरे से बाहर वाले रास्ते से बाजार चली जाती है और अपने भैया के दुकान पर जाकर एक पेपर पर यह कहकर साइन करवाती है कि भैया यह सारी प्रॉपर्टी आपके नाम पर हो जाएगी, इस पर बस आप साइन कर दो। उसके भाई ने तुरंत ही साइन कर दिया। फिर दोनों ननद घर आ जाती है। कुछ देर बाद भाई भी घर आ जाता है। अब बड़ी बेटी अपनी माँ से कहती है, माँ आज से यह सारा प्रॉपर्टी भाई के नाम हो गया। रिंकू खुशी से उछल पड़ती है और उसका भाई भी पूरा रौब में आकर बोलता है, अब इस घर में वही होगा जो मेरी पत्नी चाहेगी। अम्मा अंदर ही अंदर घुटती जा रही थी कि हे भगवान, ये क्या हो गया, मेरी बेटी को तो पता भी नहीं कि उसकी भाभी मेरे साथ कितना गलत करती है, मैं बता भी नहीं सकती, और अब सारी प्रॉपर्टी उसके पति के नाम हो गई, अब तो मुझे घर से धक्के मार कर बाहर निकाल देगी। यह सब सोच सोच कर मीरा जी परेशान हुई जा रही थी। उधर रिंकू कहती है, सुन बुढ़िया, अब आज से तू अपनी बेटी के घर चली जा, मैं और तुझे अब नहीं झेल सकती, बहुत कर लिया, बहुत करवा ली तूने मैं अपनी सेवा मुझसे। इतना सुनते ही दोनों बहन ठहाका मार मार कर, ठहाका लगाकर हंसने लगती है और तालियां भी बजाती है। फिर भाई कहता है, तुम दोनों पागल हो गई हो क्या, इतनी जोर जोर से क्यों हंस रही हो? अरे भैया, पागल हम नहीं हुए हैं, पागल आप और आपकी पत्नी हो गई है। पता भी है आपको हमने क्या किया आपके साथ? बड़ी ही चालाकी से सारी प्रॉपर्टी माँ के नाम करवा ली, आपसे दस्तखत करवा कर। क्या कह रही हो तुम? हाँ भैया, खुद ही देख लो, पेपर पढ़ लो। क्या क्या लिखा है इसमें? इस पर आपने जो बिना पढ़े साइन कर दी ना, बड़ी ही जल्दबाजी में, आपको सारी प्रॉपर्टी का मालिक जो बनना था, इसलिए। यह तो शुक्र है हमारे भतीजे गोलू का, जिस दिन यह माँ को ज़बरदस्ती पकौड़े खिला रहा था ना, गलती से इसका फ़ोन ऑन हो गया था, और हमने सारी बातें, सारी काली करतूत अपनी भाभी की सुन ली, सारा रिकॉर्ड मेरे पास पड़ा है और आज तो वीडियो भी बना लिया है हमने। जब मेरे घर से जाने के बाद भाभी माँ के कमरे में आकर माँ को धमकी दे रही थी ना, उस वक्त हम दोनों बहनें अपनी मोबाइल से सारी चीज़ें रिकॉर्ड कर रहे थे। तो अब आप दोनों जेल जाकर ही रहेंगे। माया जी यह सब सुनकर इतनी खुश हो जाती है, बच्चों की तरह इधर से उधर घर में चहकने लगती है, झूमने लगती है, घूमने लगती है, सर उठाकर चलती है। कभी कुछ उठाकर खाने लग जाती है तो कभी कुछ उठाकर खाने लग जाती है, कभी इस कमरे में जाती है तो कभी उस कमरे में जाती है। यह सब देखकर दोनों बेटियां इतनी खुश हो जाती है, खुशी के आंसू छलक पड़ते हैं दोस्तों। तो यह थी एक प्रेरणादायक छोटी सी स्टोरी। आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नई स्टोरी के साथ। हर हर महादेव। धन्यवाद।